Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं नीलम। आज हम बनाएंगे पाँच मिनट में ऐसी चटपटी सी रेसिपी जो है sounf wale aloo. बहुत ही सिंपल सी रेसिपी शेयर करूंगी आपके साथ। तो चलिए देखते हैं इसको किस तरह से बनाया जाता है। एक मैंने कढ़ाई ले ली है, उसमें मैं डालूंगी ऑयल। तो मैंने डाला है इसमें तीन टेबल स्पून ऑयल। और इसके बाद में जब ये ऑयल अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे जीरा। तो मैं इसमें डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच जीरा। और जीरा डालने के बाद इसमें जाएगी एक छोटी चम्मच भर के सौंफ। मेरे पास सौंफ का पाउडर था तो मैंने सौंफ डाल दिया, आप चाहें तो साजी इसमें सौंफ भी डाल सकते हैं। दो हरी मिर्च बारीक बारीक कटी हुई। इसके बाद जो आलू हैं ये उबले मेरे पास ऑलरेडी रखे हुए थे, तो मैं इसको मोटा मोटा तोड़ के हाथ से डाल देती हूँ। चाकू से मत काटिए, हाथ से इस तरह से डाल दीजिए। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो ये मैंने आलू मुझे जितने बनाने थे तीन चार वो मैंने डाल दिए हैं इसमें। और इसके बाद मैं इसको चला लूँगी। तो ये मैंने इसको आलू को चला लिया है। अब हम इसमें कुछ मसाले डाल देते हैं। सबसे पहले मैंने डाली है लाल मिर्च, आधी छोटी चम्मच से थोड़ी सी कम डाली, बहुत तीखी लाल मिर्च है ये। इसके बाद इसमें आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर और इसमें जाएगा गरम मसाला। हल्दी मैंने स्किप कर दी है, बिना हल्दी के भी आलू बहुत अच्छे बन जाते हैं। वन फोर टी स्पून मैंने गरम मसाला डाला है और स्वाद के अनुसार मैंने नमक डाल दिया है। झटपट से ये रेसिपी बन जाती है और बहुत टेस्टी होती है। इसमें सौंफ का जो खुशबू आती है ना, वो सब्जी का स्वाद दुगना तिगना कर देती है। तो चलिए अब हम इसको चला लेते हैं। और आसपास जो आलू लग जाता है ना नीचे, तो उसको अच्छे से आलू को कलहार लीजिए तो बहुत ज़्यादा खुशबू आती है। फिर ये देखिए आलू नीचे से जो चिपक जाते हैं ना, तो उससे क्या होता है, आलू के ऊपर एक मसाले की कोटिंग हो जाती है जो कि खाने में बहुत swadisht लगते हैं। इस तरह से आप इसको चलाते जाइए और देखिए आलू बनकर झटपट से तैयार हो गए। कैसी लगी रेसिपी comment करके बताइए, अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। अब इसको हम खाएंगे पूरी paratha के साथ और आप dal chawal के साथ भी खा सकते हैं। बहुत टेस्टी सब्जी लगती है। मेरे कहने पर एक बार आप ज़रूर इसको बनाकर देखिए, आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो चलिए अब पास से भी दिखा देती हूँ। ये देखिए एक एक आलू के ऊपर पूरा कोट कोटिंग चढ़ गई है मसाले की। तो अब मैं आपसे मिलूंगी अपने नेक्स्ट वीडियो में अपनी एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.